वेल्कम बेक टुमा यूटूब चैनल पेपर है कर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे केमिस्ट्री का यूनिट थार्ड जिसमें शॉर्ट आंसर कोश्चन की बात कर रहे हैं यहां पर तो कोश्चन नमबर आपका 17 है ठीक है स्विस्ट्री और आपका बेसी सेकंड समेश्टर के लिए यूनिट नमबर थार्ड जिसमें हम शॉर्ट आंसर टाइप कोश्चन को डिसकस कर लिया है आज हम बात करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप ठीक है जो कि आपका कोश्चन नमबर 17 है करा राइबोज तथा डी आक्सी राइबोज का सर सरचना सूत्र बनाने है आपको पता रहना चाहिए कि राइबोज डी आक्सी राइबोज में क्या होता है ठीक है तो डी आक्सी राइबोज में यहां से आपका ऑक्सीजन जो है निकल जाता क्या होता है इस सरचना से आपका ऑक्सीजन एक कम हो जाता है ठीक है तो यहां पर आपके दो श्ट्रक्चर दे रखें एक आपका है राइबोज का दूसरा क्या है डी आक्सी राइबोज का ठीक है इसके हम बात करें तो यह आपका किसका है राइबोज का क्या है आपका राइबोज ठीक है इन दोनों में थोड़ा सा ही अंतर होता है ज्यादा अंतर जो है नह होता है तो यह आपकी एक सीधी सरंकला है कैसी यह आपकी सीधी सरंकला को इसकी अगर बात करें तो इसमें क्या होगा फर्ष्ट कार्वन प्याप क्याह लगा रहा हो गार्वड नबब्ल ऑक्सिजन एक से क्या हो भरलुद टहर्र घॅजए तरफ आपका हाइडरी तरफ ग्राइडर में आपके तो इसमें आपके पांस कारवन होंगे जिनमें आपके एक तरफ क्या लगा रहे हैंगो हाइड्रॉक्सल गुरॉप दूसरी तरफ क्या होगा आपका हाइड्रोजन होगा ठीक है फर्स्ट वाले कारवन को आपको देखना है ठीक है अब यह आपकी क्या है इस ट्रेट चेंड फॉर्म है स्क्राव का सकते हैं जब स्टकी हम रिंग फॉर्म बनाते कि बनाते है रिंग फॉर्म बनाते हैं तो Уकसिजन लगा है तो इसकी अगर ठीक है Corn TV सब्सक्राण बनाएं तो हमें क्या मिलेगा यह क्या है आपका oxygen है ठीक है क्या है आपका oxygen यह आपका first carbon है यह आपका second carbon यह आपका क्या है third carbon है और यहाँ पर आपका क्या है fourth carbon ठीक है तो यह आपका first carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon तो इस तरह से आपके जो है और आपका ये क्या है आपका उपर फिप्त कार्बन ठीक है तो इस तरह से आपके पांच कार्बन है जिन में हम क्या देख रहे हैं कि फर्स्ट कार्बन पे भी आपका ओच लगा हुआ है सिकेंड कार्बन पे भी थर्ड कार्बन पे भी और फोर्थ वाले कार्बन पे भी आप इधर आपका जहां निकल गया है है और वांडिक और आपका फॉर्थ कारबन के बीच में इन दोनों कारबन के जो है फूर्ट कारवन के बीच में पाया गया इसी तरह से गर दियोक्सजिम करें तो यूषब यूज होता को से कılar वन-धगा निकल जाता है ऑप की straight chain form है यह हम कह सकते हैं कि सीधी सरंखला है कि इसकी राइबोज की ठीक है अब क्या है आपका टू डी ओक्सी राइबोज यानि की टू इसलिए लगा दिया कि जो आपका दूसरा कारवन है कौन सा सेकेंड कारवन का ऑक्सीजन यहां से निकल गया है ठीक है तो भी फर्स्ट कारवन पर तो आपका सेम रहेगा जैसा लिखा था हमने C O O H ठीक है बागी आपका सेकेंड कारवन थर्ड फॉर फिट अब दोखो सेकेंड कारवन वाला जो आपका O H हुआ करता था यहां पर क्या ह जाला गए अभी यहां से oxygen जो है maneuver हो गया है oxygen का हटना ही kya कहलाता है डी- ओक्सिजनेट कहलाता है ठीक है तो यह क्या हो जागा इसका deactivation यहाणि कि डी- ओक्सिजनेशन यहाना कि जो ओपनेकी और फिडी धी आउक्सी राइभॉज हो जाएंगा ठीक है तो चक्रिय फोर्म कि अगर हम इसकी बात कर लें ठीक है तो बाहर की सभी आपकी जो है पूरी पूरी सरचना आपकी सेम रहेगी ठीक है हुए राइभॉज की तरह मैं सब गवना त्रिक्ति अपर कि है वा यानन सी तक्ष निकल निकल गया तो फॉर्म जो हमें मिलती है वह कौन सी मिलेगी डी ओक्सी राइबोज क्या मिलेगा डी ओक्सी राइबोज आगे उसने स्थिति लिख दी यानने कि दो कार्वन से oxygen हटे का ठीक है तो टू डी ऐॉक्सि राइबोज जो है यह बन जागा आपका संवरचना सूत्र किसका राइबोज और auksi राइबोज तो यह तो था आपका राइबोज है यह स्ट्क्ट्री पना देने ठीक है उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा मिलते हैं अंगली वीडियो में बने रही है हमारा सीप सब्ल Jack